जी नमस्कार, मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं ARUNEKHA Study में। और CTET 2022 के लिए हमारी क्लासेस चल रही थी, तो आज है क्लास नंबर फोर और क्लास नंबर फोर में हम लोग आज पढ़ेंगे नंबर सिस्टम के बारे में ही। और आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे यूनिट डिजिट के बारे में, जैसे पिछले क्लास में पढ़े थे उसके बारे में। साथ में हम लोग रिमाइंडर थ्योरम पढ़ेंगे और फैक्टर्स निकालना सीखेंगे कि कितने फैक्टर्स होते हैं किसी एक नंबर के। सम गुणनखंड, विषम गुणनखंड यानी इवन फैक्टर्स, ऑड फैक्टर्स कितने होते हैं, वो सब भी हम आज जानने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए क्लास को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे हमने आपको बताया होगा कि यूनिट डिजिट हम लोग कैसे निकालते हैं किसी भी नंबर का। जैसे आपके सामने आ गया ये एक नंबर है और इसके पावर में आ गया ये, आप मान लीजिए ये हो गया, तो इसका यूनिट डिजिट क्या होगा, इसको हम लोग कैसे जानेंगे। तो पावर के जो आखिरी दो अंक है उसमें हम लोग क्या करते थे, चार से भाग लगा देते थे। पिछले क्लास में हमने यही पढ़ा है, ठीक। तो चार से जब भाग लगाएंगे तो यहाँ पे जो शेषफल आता था, ये जो शेषफल है ये इसके यूनिट डिजिट के पावर में रख देंगे, यूनिट डिजिट के पावर में रख देंगे और जो ये आएगा वही हमारा आंसर हो जाता था, ठीक। तो ये हमने पढ़ा था। साथ में एक चीज और पढ़ा था कि जीरो, एक, पाँच और छः, इन ये अगर इस अंक से अगर कोई भी संख्या खत्म हो रही है, जैसे हो गया सौ, एक हजार, एक हजार एक, ठीक, या दो हजार पाँच, दो हजार छः, तो ये जैसे जीरो से ख़त्म हो रही है, एक से ख़त्म हो रही है, पाँच से ख़त्म हो रही है, छः से ख़त्म हो रही, तो इनके पावर में कुछ भी हो जाए, इनका जो रिजल्ट आएगा उसके पावर, उसके यूनिट डिजिट यानी इकाई स्थान पे जो अंक हो, अंक होगा वो यही वाला अंक हो जाएगा, ठीक है। उसके यूनिट डिजिट पर जो इकाई स्थान पे होगा वो वही संख्या, वही अंक हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। अब हम लोग थोड़ा जान लेते हैं कि अगर मेरे सामने क्वेश्चन आ जाए कि जैसे सैंतीस गुना सैंतीस गुना तैंतीस बट्टा सात, ये क्वेश्चन आ जाए और इसमें आपसे पूछ लिया जाए कि सात से भाग देने के बाद इसमें शेषफल क्या आएगा, सात से भाग देने के बाद इसमें शेषफल क्या आएगा। तो जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो उनको कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे वो चलिए अभी हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक।
तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि शेषफल मतलब होता क्या है। तो जैसे कोई भी नंबर हो गया, जैसे सैंतीस हो गया, उसमें हम लोग चार से भाग लगा दिए तो ये नौ बार में छत्तीस हो जाएगा और यहाँ पे एक बचेगा। तो ये एक जो है यही हमारा क्या है, तो यही हमारा शेषफल है, यही हमारा रिमाइंडर है, ठीक है, क्या है, रिमाइंडर है। तो इसी को हम लोग कहते हैं शेषफल। तो जैसे मैंने पीछे एक क्वेश्चन लिखा था, जैसे सैंतीस गुणा सैंतीस गुना तैंतीस भागा सात, तो अगर इनको सॉल्व करना होगा तो हम लोग डायरेक्ट क्या करेंगे, सैंतीस सैंतीस तैंतीस में तीनों में भाग लगाएंगे एक बार। तो भाग लगाने पे यहाँ पे जो आएगा वो आएगा दो, रिमाइंडर क्या आएगा, तो वो आएगा दो। इसमें रिमाइंडर क्या आएगा दो, इसमें रिमाइंडर क्या आएगा पाँच, अट्ठाईस होता है, सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस में पाँच जोड़े तो तैंतीस होगा, तो ये हो जाएगा। यहाँ कौन सा ऑपरेशन दिया हुआ है, कौन सा क्या मतलब गुना भाग जोड़ क्या हो रहा है, तो गुणा हो रहा है, तो यहाँ भी हम लोग क्या करेंगे गुणा, और इसमें देखेंगे क्या आ रहा है, तो ये हो जा रहा है बीस, ठीक। तो बीस सात से बड़ा हुआ, और कोई भी शेषफल जो होता है वो जो भाग जिससे लगाते हैं उससे छोटा रहता है। इस मतलब चार से कहीं भी हम भाग लगाए तो शेषफल क्या क्या हो सकता है, शेषफल क्या क्या हो सकता है, शेषफल हो सकता है या तो जीरो हो, एक हो, दो हो या तीन हो, यही हो सकता है। सात होगा तो सात के लिए शेषफल क्या होगा, जीरो से लेके छह के बीच में शेषफल होगा, तो यही होता है। तो यहाँ तो बीस है, तो बीस भी सात से बड़ा है, तो बीस में भी हम लोग सात से भाग लगा देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ हमारा क्या शेषफल आ रहा है तो छः, तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा, इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा छः, ठीक। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं, कोई भी ऐसा क्वेश्चन होगा तो उसको ऐसे ही सॉल्व हम लोग करते हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन और मैं बता दूं, जैसे यही क्वेश्चन रहे सैंतीस, रुको मुझे येलो पेन लेने दो, जैसे सैंतीस जोड़ सैंतीस जोड़ पैंतीस या तैंतीस कर लो, रहे बटा सात रहे, तो अब क्या रिमाइंडर होगा, तो उसी तरीके से यहाँ पे करेंगे, इसमें रिमाइंडर क्या आएगा दो, इसमें क्या आएगा दो, इसमें क्या आएगा पाँच, ठीक। और यहाँ जो ऑपरेशन है, जो साइन है वही यहाँ भी लगा देंगे, ये भी लगा दिए। जोड़ने के बाद देखो क्या हो रहा है, चार और पाँच नौ हो जाता है, नौ सात से बड़ा है तो फिर नौ में भाग लगा दो सात से, नौ में भाग लगाओगे तो कितना आएगा, दो आएगा, तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा दो, ठीक है। CTET में आपसे इसी तरीके के क्वेश्चन पूछेंगे। इसके अलावा और भी हम लोग बात कर लेते हैं, चलिए आगे बढ़ के कुछ और बात करते हैं। जैसे आपके सामने कुछ क्वेश्चन आ जाए और क्वेश्चन क्या होगा, क्वेश्चन हो जाएगा आपका आ, क्या मैं बोलूँ, अकॉर्डिंग टू CTET में चल रहा हूँ, अकॉर्डिंग टू CTET चलना है, ज़्यादा आपके लिए टफ भी नहीं करना है, CRASH COURSE है, CTET के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। जैसे पैंसठ है और इसमें हम लोग भाग दे रहे हैं किससे, तो तीन से, ठीक है, तीन से भाग दे रहे हैं और यहाँ पैंसठ के पावर में दे देता है आपके लिए चार दे दिया, ठीक। तो इसमें क्या शेषफल आएगा, इसमें क्या शेषफल आएगा, क्या रिमाइंडर आएगा। तो जैसे तीन से पैंसठ में भाग देंगे तो हमारा जो शेषफल आएगा वो कितना आएगा, वो आएगा दो, और दो के पावर में फिर हम चार रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो गुना दो गुना दो गुना दो। लेकिन ये तीन से हमें शेषफल निकालना है भाग देकर, तो इसमें क्या करेंगे, तीन से भाग लगा देंगे, तीन से भाग लगाए, ये दोनों गुना होगा तो चार होगा और इसमें जो शेषफल मिलेगा वो एक मिलेगा। फिर ये दोनों गुना होगा तो चार होगा और इसमें जो शेषफल मिलेगा वो एक होगा। अब इन दोनों का गुना कर दो तो इन दोनों का गुना करने के बाद एक आ रहा है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही हमारा शेषफल हो जाएगा, ठीक। एक और क्वेश्चन करते हैं, जैसे मान लो सतहत्तर दे दिया और नीचे मैं क्वेश्चन दे देता हूँ फोर, इसको थोड़ा बढ़ा लो, इसको कर लो सेवेंटी एट, ठीक है, इसको कर लो सेवेंटी एट और सेवेंटी एट के पावर में आप रखो कितना, तो फाइव रख दो, ठीक। अब सेवेंटी एट में फोर से भाग लगाएंगे तो क्या होगा, सेवेंटी एट में फोर से भाग लगाएंगे तो नाइनटीन और फोर गुना करने पे आता है सेवेंटी सिक्स, तो यहाँ भाग लगाएंगे तो दो आएगा, दो के पावर पाँच बटा चार लिखेंगे, ठीक है। फिर इसके आगे बढ़ते हैं, इसके आगे बढ़ते हैं तो ये हो जाएगा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो और बटा चार, ये गुणा करेंगे चार आ जाएगा, चार आने का मतलब शेषफल क्या हुआ जीरो, तो इसको जीरो ना लिख के छोड़ देंगे, ठीक, इसको छोड़ देंगे। यहाँ गुना किए, यहाँ भी गुणा करने पे चार आ रहा है, इसका शेषफल क्या होगा जीरो, तो इसको भी छोड़ देंगे। बचा क्या, तो बचा केवल दो, बचा क्या, तो बचा केवल दो, ठीक। और यहाँ पे जब हम लोग छोड़ रहे हैं तो ये छोड़ने के मतलब क्या हुआ, ये छोड़ने का मतलब हुआ कि ये चार का चार ऐसे ही छोड़ देंगे हम लोग, ठीक। अब इसको हम लोग गुना कर देते हैं, गुना करने पे क्या आ रहा है, ये आ रहा है बत्तीस, ठीक है, बत्तीस आ गया।
तो जब बत्तीस आ गया और बत्तीस में हम लोग चार से भाग लगाएंगे तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, शेषफल जीरो आ जाएगा। तो इसमें भी जो शेषफल होगा वो जीरो होगा, ठीक है। इसमें भी जो शेषफल होगा वो क्या होगा, वो भी जीरो हो जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन है, एक थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। तो उसके पहले मैं एक बात आपको बता दूं, उस क्वेश्चन के पहले मैं एक बात बता दूं कि अगर प्लस एक हो या माइनस एक हो, ठीक है, पावर में कोई सम हो, सम संख्या हो, तो इसका प्लस एक जवाब आता है, ठीक। अगर प्लस एक है और पावर में कोई विषम संख्या हो तो इसका जवाब एक आता है, प्लस एक। और माइनस एक हो और पावर में विषम हो, ठीक है, तो ये आता है माइनस एक, ठीक है। तो ये चीज आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने क्वेश्चन की तरफ आते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे एक क्वेश्चन मिल गया और क्वेश्चन मिला क्या, तो तेरह बटा बारह और तेरह के पावर में पाँच छः नौ चार तीन दो एक है, ठीक है। अब हम क्या, इसका शेषफल क्या आएगा, हमारा शेषफल जो होगा वो क्या होगा, अब कैसे हम लोग मालूम करेंगे। बारह में तेरह से भाग दिए, एक आया, एक के पावर में कुछ भी रहे, सम रहे या विषम रहे, क्या आता है, एक ही आता है, तो इसका शेषफल जो होगा वो एक हो जाएगा, ठीक। अच्छा एक क्वेश्चन और देता हूँ, ग्यारह बटा बारह लिख दिया और ग्यारह के पावर में मैंने वही चीज लिख दिया, ये लिख दिया हमने। अब क्या होगा, अब तो ये भाग लगाएंगे तो ग्यारह शेषफल आएगा, इसमें ग्यारह शेषफल आ जाएगा। अब ग्यारह शेषफल में उतने से गुना करेंगे तब हमारा जवाब आएगा, उतने टाइम्स गुना करेंगे तब हमारा जवाब आएगा। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, इसमें हम क्या करेंगे, इसमें घटा लेंगे कितना कम है, तो ये माइनस एक कम है, माइनस एक कम है तो इसके पावर में ये क्या है, ये विषम है, ये क्या है, ये विषम है, यहां लिख देता हूं ये विषम है, तो यहां विषम हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस एक हो जाएगा। तो जब माइनस एक आ रहा है, जब माइनस में आ रहा है जवाब, तब हम लोग क्या करेंगे कि यही बारह से उस माइनस को घटा देंगे और आ जाएगा ग्यारह, तो हमारा वही आंसर हो जाएगा, ठीक। अगर यही प्लस में आता, प्लस में आता, पॉजिटिव होता, तब जो ये आया है यही हो जाता आंसर हमारा। जैसे जैसे मैं लिख रहा हूं ग्यारह बट्टा बारह और ग्यारह के पावर में मैंने लिख दिया पाँच छः नौ चार तीन दो, ठीक।
अब ये माइनस एक इसमें भी लेंगे हम लोग, क्योंकि ग्यारह तो लेंगे नहीं, तो वो क्या करेंगे, बारह से उसको घटा देंगे, तो माइनस एक आएगा हमारा, और माइनस एक के पावर में क्या है, सम है, तो सम का क्या आता है, प्लस वन। जब प्लस वन आ गया तो हम लोग फिर उसको कोई चेंज नहीं करेंगे, कोई बदलाव नहीं करेंगे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। और माइनस में जब आएगा तो फिर हमें ये नीचे वाले जिससे भाग दिए हैं उसी से वो घटा के लिख देना है, जितना आ रहा है उतना। जैसे माइनस एक आया तो बारह से एक घटा दे तो ग्यारह आ जाएगा, तो वो हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए अब एक नए कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ते हैं। उम्मीद करता हूं कि इतना आप लोग समझ गए होंगे। एक नए कॉन्सेप्ट के बारे में हम लोग अब पढ़ाई करते हैं। तो अब जो न्यू कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे उसमें पहला नंबर पढ़ेंगे total number of factors, total number of factors. दूसरा हो जाएगा इवन नंबर ऑफ फैक्टर्स, तीसरा हो जाएगा ऑड नंबर ऑफ फैक्टर्स। तो ये हमें पढ़ना है। तो जैसे मेरे पास एक नंबर है और वो नंबर क्या है, हंड्रेड, ठीक है, वो नंबर क्या है, हंड्रेड, ठीक है, वो नंबर है हंड्रेड। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। प्राइम फैक्टराइजेशन में मतलब क्या हुआ कि प्राइम नंबर से इसमें डिवाइड करेंगे, सबसे छोटी प्राइम नंबर से शुरुआत करेंगे, उससे डिवाइड हुआ तो करेंगे, नहीं हुआ तो उसको छोड़ के उसके बाद वाला करेंगे। तो जैसे यहाँ पे सबसे छोटी प्राइम नंबर होती है दो, तो दो से जब डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा और आ जाएगा पचास। फिर दो से डिवाइड करेंगे पच्चीस, अब ये दो से नहीं होगा, तीन से भी नहीं होगा, तो पाँच से करेंगे। तो जब पाँच से करेंगे तो ये पाँच आया। अब इस पाँच में पाँच से फिर कर देंगे तो एक आया। अब एक आया तो इसको हम लोग छोड़ देंगे, बाकी इसको हम लोग लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, तो हंड्रेड जब लिखेंगे तो दो बार दो आया है तो दो के पावर में दो लिख देंगे, गुणा क्या लिखेंगे पांच, और पांच भी दो बार आया है तो दो बार लिख देंगे। अब हमसे पहले नंबर पे जो पूछा गया है ये वाला, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो हम क्या करेंगे, तो ये क्वेश्चन आएगा तो हम जितने भी यहाँ पे हैं पावर्स उनमें हम एक जोड़ देंगे, एक जोड़ देंगे उनमें, और हम क्या करेंगे उनका गुणा करा देंगे। तो जब ये गुणा कराएंगे तो हमारा आ जाएगा नाइन। तो सौ का जो फैक्टर्स होते हैं वो टोटल नौ होते हैं। यहां मैं उसे लिख देता हूं, यहां मैं उसे लिख देता हूं। पचास हो गया ये, ठीक है, और पाँच पच्चीस पचास और एक सौ।
ठीक, काउंट कर ले, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, तो नौ हमारा आंसर भी आया है। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ जो कि ये है, ठीक। तो इवन नंबर ऑफ फैक्टर्स, तो इवन नंबर मतलब क्या हुआ, दो, ये इवन नंबर हुआ, यही एक इवन नंबर जो है जो कि प्राइम नंबर भी होता है, ये भी याद रखिएगा कि अकेला कोई एक इवन नंबर बताओ जो कि प्राइम नंबर होता है, तो वो दो है, ठीक। तो प्राइम नंबर ये वाला है, तो इसको छेड़ेंगे नहीं हम लोग, इसको जैसे इसका पावर है वही लिखेंगे। छेड़ना किसको है कि जो बाहरी जो आगे घुस गए हैं तो उनमें छेड़ के एक जोड़ दो, तो जोड़ने के बाद हमारा क्या आ रहा है, ये हो जाएगा तीन और दो छह पॉइंट, ठीक। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं और तो इसमें हमारे छः इवन इवन हो गए, छः इवन हो जा रहे हैं, कौन कौन से, दो चार दस बीस पचास सौ, एक दो तीन चार पाँच, एक मिनट, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो जा रहे हैं। अब ऑड यहाँ से अगर फाइंड करें तो इससे मालूम चल जाएगा कि तीन बचे हैं, लेकिन हम करेंगे क्या, ऑड फाइंड करना है तो ये इवन वाला तो हमने पहले निकाल लिया, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, भूल जाएंगे, भूल जाएंगे। बचा पांच वाला, तो पांच वाले में ही प्लस वन लगा के और हम लोग लिख देंगे, तो वो हमारा ऑड वाला आ जाएगा जो कि पूरा पूरा सही है, ठीक। इसी की तरह एक और क्वेश्चन हम लोग करते हैं, जैसे मैं लिख देता हूं बारह सौ, बारह सौ तैंतीस, ठीक। अब हम तीन से इसमें भाग लगाते हैं तो चार सौ ग्यारह हो गया। फिर अब इसमें तीन से भाग लगाते हैं तो ये हो जा रहा है एक, आ, तीन और सात, ठीक, एक तीन और सात। इसके बाद एक तीन और सात के बाद कोई नंबर इससे कटेगा, एक तीन और सात के बाद कोई इस नंबर को कट कर पाएगा, एक तीन सात के बाद कोई कोई भी नंबर कट कर पाएगा, आप लोग बताएं। तो यहाँ जो एक सौ सैंतीस है ये प्राइम फैक्टर है, पर क्या है, प्राइम फैक्टर है, तो यहाँ पे ये नहीं कैंसिल होगा तो वही एक सौ सैंतीस लिख देंगे। अब जैसे इसको लिखे तो बारह सौ तैंतीस को क्या लिखेंगे, तीन के पावर में दो गुणा तेरह सौ, सॉरी एक सौ सैंतीस, ठीक। तो पहला आंसर क्या हो जाएगा, दो जोड़ एक गुणा एक जोड़ एक, यहाँ पे कुछ नहीं तो एक है, तो ये क्या आ जाएगा, तीन और दो छः हो जाएगा। दूसरा के क्या आंसर हो जाएगा, तो इसको हम लोग इसमें इवन कोई होगा नहीं, इसका कोई इवन फैक्टर नहीं होगा, इससे देख सकते हैं आप लोग, तो वो हो जाएगा जीरो, क्योंकि दो है, दो वाला है ही नहीं इसमें। चलो आते हैं तीन पे।
तो तीन वाला जब होता है तो इसमें क्या करते हैं कि इवन वाले को छोड़ देते हैं। तो इसमें जो भी है सब तो टोटल नंबर वाला सारे तो यही ऑड ही होंगे, तो वही छः हो जाएगा यहाँ पे आंसर। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। मैं एक क्वेश्चन आपको दे देता हूँ, उसे आप लोग सॉल्व कीजिएगा। सत्रह सौ छियासी, ठीक, पहला नंबर क्वेश्चन, और तीनों चीज उसमें बतानी है। और दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है वो है सत्ताईस सौ अड़तालीस, ठीक है, दोनों आपको बताना है। तो इस तरीके से आज की क्लास हमारी खत्म हो रही है। उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग हमारी बातों को समझ गए होंगे और क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे, जो आपको बता, बताया जा रहा है वो आपको समझ आ रहा होगा। तो आप लोग बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे, साथ ही सपोर्ट करते रहिए। आपके सपोर्ट से ही चैनल और आगे बढ़ेगा और अच्छा आपके लिए करेगा। तो चलिए मिलेंगे अब आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे। साथ ही एक चीज मैं बता दूं कि Telegram जो ज्वाइन नहीं किए हैं, इंस्टा जो फॉलो नहीं किए हैं, फेसबुक जो फॉलो नहीं किए हैं, वो हमें फॉलो कर सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you, जय हिंद।